कैसे हो दोस्तों? BHOOL BHULAIYAA3 के बारे में UPDATE देता हूँ मैं आपको। एक्चुअली देखो क्या है, चलो सिंघम वालों ने जो भी गड़बड़ कर दी ना वो उनकी गलती थी, बट यार BHOOL BHULAIYA वालों ने भी एक अच्छी ट्रिक मिस कर दी। और इसके पीछे रीज़न है क्योंकि ना BHOOL BHULAIYA वाले भी अपने रिलीज डेट को लेके डाउटफुल है। क्योंकि मानो ना मानो यार, देखो 15 अगस्त से बेटर आपके पास मौका नहीं मिलने वाला है आपको TEASER रिलीज़ करने का। और पहले UPDATE आई थी कि चौदह, तेरह अगस्त को, बाद में 14 अगस्त को और 15 अगस्त को बाद में। मतलब इन 3 दिनों में इन लोगों ने भी कोई TEASER वीज़र रिलीज़ नहीं किया। ये लोग भी उनका इंतज़ार कर रहे और सिंघम वाले भी इनका इंतज़ार कर रहे। मतलब इनका यही चल रहा है आपस में कंपटीशन, जिसका TEASER अच्छा है बाद में हम डिसाइड कर लेंगे कि लाना है या नहीं, जिससे दोनों भी फिल्मों का जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो अच्छा नहीं दिखता है। चाहे आप मानो ना मानो ये चीज़, ये अच्छी बात नहीं। आपको अपने कंटेंट पे तो बिलीव होना चाहिए ना, क्या फ़र्क पड़ता है सामने वाला क्या कर रहा है। बट इससे एक बात प्रूव हो रही है कि BHOOL BHULAIYAA3 वाले प्रीपॉन करने की या फिर पोस्टपोन करने की तो सोच रहे हैं। लास्ट चांस है, कल है 30, आई थिंक अगर मैं सही हूँ तो 30 और 31 तारीख बोला गया था कि अगस्त के एंड में BHOOL BHULAIYAA3 का कोई UPDATE आएगा, खास करके फाइनल रिलीज डेट। अब यही देखना है कि कल या परसों कुछ आता है या नहीं। अगर नहीं आता है तो सितंबर के फर्स्ट वीक में शायद इनको ये कंफर्म करना ही पड़ेगा, या फिर हमें मान के चलना पड़ेगा कि ये लोग दिवाली से हटेंगे नहीं। मुझे as a reviewer, as a critic, मैंने बहुत सी चीज़ें BHOOL BHULAIYA को लेके UPDATE, अ, लाने की कोशिश की। मेकर्स बड़े ढीले हैं भाई इसके भी। हम पहले सिंघम को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे कि सिंघम के मेकर्स नहीं भाई, मैं सच्चे दिल से बोल रहा हूँ, सबसे ज़्यादा अगर ढीले अगर कोई है तो समहाउ थोड़े बहुत तो भाई आप मान के चलो BHOOL BHULAIYA के भी मेकर्स है। क्योंकि देखो ये सबसे पहली फिल्म है जो दिवाली में रिलीज़ का इन लोगों ने ऐलान किया था। ये बहुत कॉन्फिडेंट चाहिए थे इन्होंने, प्री TEASER नहीं बल्कि एक, एक पोस्टर तो लाना चाहिए था कार्तिक का या फिर किसी और का। इन्होंने अभी तक फर्स्ट लुक किसी का भी नहीं लाया। तो मुझे तो क्लियर, अ, लगता नहीं कि ये लोग दिवाली से पहले, क्योंकि अगर ये फास्ट होते ना थोड़े कि भाई इनको प्रीपोन करनी होती तो ये लाते अभी तक कुछ ना कुछ तो लाते और 15 अगस्त वाला कंफर्म हो जाता कि TEASER तो लाते। नहीं लाया है भाई, मतलब मुझे लगता है कि 2 दिन का इंतज़ार करो, बाद में पता चल जाएगा। ओके, बस 1-2 दिन में TEASER आने के चांसेस है। मुझे लगता नहीं दिवाली से हटेंगे ये लोग।